हेलो गाई जैप्रो इंफ्राटिक यूटूब चैनल में आप लोग का स्वागत है तो आज इसका वीडियो बहुत ही खास और हेल्पफुल होने वाला है तो आप लोग इस वीडियो को स्किप नहीं किजिएगा आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि हमारे बिल्दिंग में का डिजाइन कैसे करते हैं अब हमारे बिल्दिंग का एक इंपॉर्डेंट पार्ट से हैं तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे यह एक मेरा प्लमिंग से लिएटर डेक इंट्रोडक्शन पार्ट होगा ओकी गाईस आज हम लोग समझेंगे कि यह प्लम्बिंग होता क्या है कि इस प्लम्बिंग कह से विएटर दो allons प्लमबिंग एक इसे फ्लोडर के बिल्डिंग में उन्पाइप के तुर उसको प्लमिंग बोलता है है यह प्लम्बिंग टू-वटर्श नाथ था रूटर शिस्टम और नथ को उन्हों है इस प्लमिंग याह विप आते हैं wowto जो भेसे जाते हैं जो cold water बोल सकते हैं इसको normally हम cold water बोलते हैं और उसी water को अगर हम होट करके अपने ही building में distribute करते हैं तो उसको water system बोलेंगे या फिर water supply system and second drainage system हो तो drainage system के अंदर waste water system, soil water system, surface water system आता है तो waste water system हम लोग किसको बोलेंगे? waste water system जो होता है जो urinals का पानी हुआ, basin का पानी हुआ, swords का पानी हुआ उसको waste water के अंदर आगा होगी और जो swell water system होता है, swell water system जो हमारे toilet होते हैं and toilet में जो sludge होता, sludge water, sludge water को बाहर कैसे discharge करते है, उसको soil water system बोलता है and next drainage system के अंदर में एक आता है, surface water system, जो कि हमारे roof पे जो water होते है, उसको discharge कैसे करेंगे? उसको बोलते है, surface water system तो यह हमारा एक plumbing का एक छोटा सा introduction था, और plumbing में हम लोग three type के pipes यूज करते है, water pipe, vent pipe और furnace pipe तो guys यह हमारे plumbing के बारे में एक introduction वीडियो था, और next video मैं बताऊंगी की plumbing को design कैसे करते है I hope यह वीडियो आपको बहुत तो संदा ही होगी, thank you for watching this video, bye bye